दोजार चौदा में आए आपने मोदी जी को 31 सिते दी 19 में आए 49 दी और 24 में 40 की 40 सिते मोदी जी की जोली में डालना है कॉंग्रेस की नेता सोनिया गांधी का एक मात्र लक्स है राहूल गांधी को प्रदान मंत्री बनाना और लालू जी का एक मात्र लक्स है इनके बेटे को मुख्यमंत्री बनाना मुझे बताओ एक कस्मीर जो है कि हमारा है या नई है 1370 हटनी चाहिए थी या नई हटनी चाहिए थी अध्यामे राम मंद्री बनना चाहिए था या नई बनना चाहिए था ये लालू कॉंग्रेस सभी लोग मिलकर 75 साल से धारा 370 को समाल कर बैठे दे यही लालू प्रसाद यादव है जिसने अडवानी जी को पकड़ कर राम रद को रोका था कॉंग्रेस की नेता सोनिया गांधी का एक मात्र लक्स है राहूल गांधी को प्रदान मंत्री बनाना और लालू जी का एक मात्र लक्स है इनके बेटे को मुख्य मंत्री बनाना मुझे बताओ एक कस्मीर जो है यह हमारा है या नहीं है ऐसे नहीं भाई जोर से बो लालू तक वाज जाए ऐसे एक कस्मीर हमारा है या नहीं है दारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी लालू कॉंग्रेस सभी लोग मिलकर 75 साल से दारा 370 को समाल कर बैठे थी आपने मोदी जी को दूसरी बार प्रदान मंत्री बनाया धारा 370 को मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को समाप्त करकर कस्मीर को हमेशा के लिए भारत के साथ जोड़ दिया भाई और बेनों मुझे बताओ अयोध्या में राम मंद्री बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जोड़ से बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था यही लालू प्रसाद यादम है जिसने अडवानी जी को पकड़ कर राम रत को रोका था लालू जी आप कुछ नहीं कर सकते बिहार की जन्ता हमारे साथ है मोदी जी ने राम मंदिर का भुमी पूजन भी किया और राम लल्ला का प्राण प्रतिष्टा करने का काम भी मोदी जी ने इसके साथ साथ मोदी जी ने इस देश में से आतंकवाद नक्सलवाद को भी समाप किया बाई और बेनो इस देश को सुरत्सित बनाने का काम केवल और केवल मोदी जी कर सकते हैं इस देश को समरूद बनाने का काम केवल और केवल मोदी जी कर सकते हैं और पीछडा और अतिपीछडा वर्ता उठान करने का काम भी केवल और केवल मोदी जी कर सकते हैं मुझे बताईए मैं आज इस पाटली पुत्र की महान भूमी पढाया हूँ आने वाले दिनों में देश का चुनाव होने वाला है विहार की जनता 40 में से 40 सिठे NDA को मोदी जी की जोली में ढालेगी क्या जोर सबुले ढालेगी क्या मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाएंगे क्या मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाने के साथ साथ 400 पार कराएंगे क्या जोर से बो कराएंगे क्या